Hello dear friends, this is your personal English coach Professor DC और इस वीडियो में हम समझेंगे एक बहुती प्यारी सी कविता जिसका नाम है Nine Gold Medals, No Swarn Padak इसे डेविड रौथ ने लिखा है Nine Gold Medals, अमरीगी रौक गायक, घीतकार और लेकक डेविड रौथ द्वारा लिखी गई एक कविता है यह कविता सहयोग, करुणा, सहानुबूती, निश्पक्षिता और चिंता के मानविय मूलियों का जश्ण मनाती है इस कविता में एक विशेश ओलम्पिक में भाग लेने वाले नो अलग-अलग अभी नित अथलीटों के बारे में बताया गया है तो आएए इस कविता को समझने की कोशिश करते हैं यह कविता एक कहानी के जैसी है इसमें ज्यादा तर difficult words नहीं है लेकिन जितने भी difficult words मुझे लगे उनके meanings मैंने उसी words के बाजू में लिख दिये हैं ताकि आपको समझने में बहुत आसानी हो इस कविता में आठ स्टैंजा हैं आए शुरू करते हैं स्टैंजा वन से इस कविता के शुरू करते हैं एक इवेंट से करी है इस इवेंट का नाम है Special Olympics क्या आप जानते हैं Special Olympics क्या होता है Special Olympics या विशेश Olympics बहुदिक विकलांग और शारिरिक अग्शमताओ वाले बच्चों और वेवसकों के लिए दुनिया का सबसे बड़ा खेल संगठन है यह 172 देशों में शामिल है और इसमें 5 मिलियन एटलीटों का समावेश भी किया गया है कवी बताते हैं कि देश भर से इस Special Olympics में हिस्सा लेने के लिए धेर सारे किलाडी आये हुए थे इनके जीतने पर इनको गोल्ड, सिल्वर और ब्रौन्स का पदक मिलने वाला था जायज है कि प्रतिसपर्दा बहुती बड़े स्थर पे थी और इसी वज़े से प्रतिभागियों ने कई हफ्तों और महीनों तक मेहनत भी की थी और वो सिर्फ एक वज़ा के लिए ताकि उनको सोना, चांदी या कास का पदक मिल सके और ऐसा करने पे वे अपना देश का नाम उचा कर सके प्रतिभागियों की स्पर्दा को देखने के लिए दर्शक पूरे उच्सा के साथ पुराने मैदान के चारो और जमा हो गए थे और वे सभी महिलाओं और पुरुशों को जो की स्पर्दा के प्रतिभागी थे उनको खुश करने के लिए तयार थे और उनका पुरुशाहन पढ़ाने के लिए भी बेहद उच्सुक थे Special Olympics, विशेश Olympics की अंतिम कटना बहती करीब आ रही थी लोगों में उच्सा बढ़ता ही जा रहा था Next stanza The blocks were all lined up for those who would use them The 100-yard dash and the race to be run These were 9 resolved athletes in the back of the starting line Poised for the sound of the gun इस stanza से हमें ये पता चलता है कि सबसे आकरी स्वर्दा जो होने वाली थी वो वो 100 मीटर की दोड की थी और सारे प्रतिभागी लकडी के ब्लॉक के पीछे पैनात हो चुके थे वह दोड लगाने के लिए तयार थे हरे एक प्रतिभागी बड़ी ही तेजी से दोडने के लिए तयार था उनके मन में जीतने का द्रड निश्चय बना हुआ था सारे प्रतिभागी अब तयार हो चुके थे वह उस संकेत का इंटजार कर रहे थे जहां पर उनको गोली की आवास सुनाई दे और वे तेजी से भागना शुरू कर सके संकेत दे दिया गया था पिस्टॉल का विसफोट अब सुनाई दिया था और इस तमाके को सुनते ही और इस तमाके को सुनते ही प्रतिभागीयोंने बड़ी ही तेजी से दोड लगाई इन विशेश खिलाडियों में से, जिसका कद सबसे चोटा था, वह उतनी तेजी से, दौड नहीं पाया, और वह लड़कडा के गिर गया, और तौडने के बजाए, वह डामर से बने हुए, कथिन रस्ते पर गिर गया. Next stanza. He gave out a cry in frustration and anguish. His dreams and his efforts all dashed in the dirt. But as sure as I'm standing here telling this story, the same goes for what next occurred. वह गुसे में रोने लगा, और दर्द से चीखने लगा, उसे बेहत दुख हुआ, क्यूंकि उसके सारे सपने और उसका पूरा प्रयास अब मिट्टी में मिल चुका था. लेकिन फिर कवी कहते हैं कि आगे जो हुआ, वो बताने के लिए मैं पिलकुल निश्चित हूँ. कवी कहते हैं कि जितना निश्चित मैं हूँ, यहाँ पे खड़े खड़े आपको इस कहानी को बताने के लिए, उतना ही असंतिग्ध, उतना ही द्रड और अवश्य, है इस कहानी का बाकी का हिस्सा Next stanza The eight other runners pulled up on their heels, the one who had trained for so long to compete, one by one they had all turned around One by one they all turned around and went back to help him and brought the young boy to his feet बाकी के eight प्रतिभागी, जो बड़ी ही तेजी से आगे जा चुके थे, मन में जीत का सपना लिये हुए उनको ये महसूस हुआ कि कितना दुख में और कितने दर्द में था, वो छोटे से कद वाला खिलाडी, जब वो गिर गया था सभी ने ये महसूस किया, और सभी उसी जगा पे रुक गए जहाँ पर वो पहुँचे थे वो सारे प्रतिभागी, जिन्होंने खून पसीना एक करके, प्रतिसपरदा में जीतने के सपने देखे थे स्वर्ण पदक हासिल करने के सपने देखे थे इसके बाद एक-एक करके सारे प्रतिभागी पलट गए वापस घूम गए और उस गिरे हुए उस लड़की के पास जाके हर एक प्रतिभागी ने उसको पुरुचछान दिया, बढ़ावा दिया, दिलासा दिया, प्रेरणा दी, उतेजना दी और वापस उस लड़के को होने में मदद की next stanza then all the nine runners join hands and continued the hundred yard dash now reduced to a walk and a banner above that said special olympics could not have been more on the mark उस प्रतिभागी को जो गिर के निराश हो गया था उसको वापस उठ खड़ा करने के बाद हर प्रतिभागी ने साथ में चलने का निरनाई लिया सभी प्रतिभागी ने एक दूसरे के हाथ पकड़े और आगे चलते गए सौ मीटर की दौड एक चाल में परिवर्टिट हो गई थी जैसे की बैनर में लिखा था special olympics विशेश olympics इस शीर्शक ने वास्तव में दौड में हुई कटनाओं को नियाए दिया इससे अच्छा शीर्शक शायद नहीं हो सकता था जो हुआ उसको हम वास्तव में special या विशेश कह सकते हैं next stanza that's how the race ended with nine gold medals they came to the finish line holding hands still and standing ovation and nine beaming faces said more than these words ever will सारे प्रतिभागी एक दूसरे का हाथ पकड़ कर उसी रास्ते पर चलते गए जहां पे उनको स्परधा लगानी थी और वह समापन रेखा तक ऐसे ही पहुँच गए और हम कह सकते हैं कि सभी को स्वर्ण पदक मिले जो सभी ने किया था वो अमूल्य था और इसलिए सभी प्रतिभागी नो स्वर्ण पदक के पकड़ बन चुके थे समापन रेखा लांगने के बाद भी उन्होंने अपने हाथ पकड़ के रखे थे मुस्कुराते और प्रज्वलित चहरों को देख कर लोग बेहद आस्चरे चकित और प्रसन्न हो चुके थे और उन प्रतिभाशाली चहरों को देखने से एक ऐसी प्रेरणा मिल रही थी जिनका शब्दों से वरणन करना नाममकिन था तो दोस्तों ये है आपकी कविता 9 Gold Medals इस कविता का केवल एक ही संदेश है कि अगर साथ में काम करोगे अगर टीम वर्ट करोगे सारे एक साथ मिलके मुसीबत का सामना करोगे तो सभी के सभी जीत के हकदार हो जाओगे दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये कविता आपको समझ में आई होगी अगर नहीं आई है तो आप मुझे YouTube के comment section में बता सकते हो और मैं आपके doubts, questions, queries, solve करने की पूरी कोशिश करूँगा I thank you for watching और उमीद करता हूँ आपका दिन शुब रहे